हेलो दोस्तों, welcome back again. मेरा नाम है Abdul और आप देख रहे हैं talk with Abdul YouTube channel. आज की अपडेट बहुत बढ़िया है, मतलब दो साल के बाद ये notification आ रहा है BARC की तरफ से। Bhabha Atomic Research Centre group A की पोस्ट है और आप में से यहाँ पे बहुत सारे एलिजिबल होने वाले हैं। वीडियो एंड तक देखना, अगर आप एलिजिबल हो तो आप अप्लाई जरूर से कीजिए। यहाँ पे आपने अगर GATE नहीं दिया है 2021 तब भी आप अप्लाई कर सकते हो और दिया है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, मतलब GATE कंपलसरी नहीं है और सैलरी 95,000 है। चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं कि पूरा notification क्या है। वीडियो को एंड तक देखना, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करूंगा। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और आपका कोई दोस्त जॉब फाइंड कर रहा है, अगर वो फ्रेशर है तो उसके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिए। भाई BARC में तो बहुत सारों का ड्रीम होता है कि वहां पे जॉब मिले, ऐसा कोई दोस्त है तो उसको बता दीजिए कि notification आ चुका है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लाइक का टारगेट रखते हैं बीस हजार लाइक, क्योंकि अपडेट सच में बहुत बढ़िया है। आप में से बहुत सारों ने कमेंट किया था कि भाई BARC का notification कब आएगा, तो एक्चुअली ये दिसंबर में आता है हर साल, लेकिन इस साल पहली बार ऐसा हो रहा है कि बीच में आ रहा है और खास करके 2021 वालों के पर फोकस किया है। तो यहाँ पे आप में से बहुत सारे अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले तो ब्रांच वाइज क्वालिफिकेशन देख लेते हैं कि कौन-कौन एलिजिबल है। तो बहुत सारी ब्रांचेस है। अगर मैं आपको सारी ब्रांचेस एक पूरा स्क्रीनशॉट देखेगा जिसमें mechanical, chemical, metallurgy, electrical, electronics सबकी रिलेटेड ब्रांचेस दी हुई है। अगर आप इन ब्रांचेस में नहीं आते हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, इतना याद रखना, क्योंकि इन्होंने क्लियरली कहा है कि अगर इन ब्रांचेस के बाहर आते हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। जैसे कि और भी अलग-अलग ब्रांचेस है, इन्होंने स्पेसिफिक एक पैराग्राफ दिया हुआ है जो ब्रांचेस एलिजिबल नहीं है उसका भी स्क्रीनशॉट यहाँ पे डिस्प्ले कर देता हूँ। ना वापस से वो टेबल पे आते हैं तो कंप्यूटर साइंस, इंस्ट्रूमेंटेशन, सिविल हो गया, न्यूक्लियर हो गया, fast reactor technology, fast reactor technology E, फिर यहाँ पे क्वालिटी एश्योरेंस जिसके अंदर बीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एमएससी बीएससी वालों के लिए भी मौका बहुत अच्छा है। अगर आपने पांच साल का इंटीग्रेटेड एम एमटेक किया हुआ है तब भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। नाउ ये जो टेबल आपने देखा वो notification के एंड में दिया हुआ है, लेकिन मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूं अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो बस एक लाइक कर देना, वीडियो को छोड़ देना, कोई इश्यू नहीं है। नाउ बात करते हैं जिनको नहीं पता है कि BARC का ये notification है क्या। एक्चुअली BARC ऑफर करता है दो प्रोग्राम्स, OCES and DGFS। 2021 के बैच के लिए इन्होंने ये लॉन्च किया हुआ है। एक्चुअली पीछे के बैच वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप GATE 2021 के थ्रू हो तो मोस्ट प्रोबेबली 2021 का बैच होता है। वैसे अगर आपने ग्रेजुएशन 19 में, 18 में जब भी कंप्लीट किया हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, बस Age Limit का प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे वापस से आते हैं दोनों प्रोग्राम्स जो BARC ऑफर कर रहा है। एक्चुअली ये प्रोग्राम्स नहीं, ये परमानेंट जॉब है जो आपको मिलेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। तो दो प्रोग्राम्स है। सबसे पहला है OCES, जिसको यहाँ पे ओरिएंटेशन कोर्स कहा जाता है। Orientation course for engineering graduate एक साल का होता है। उसमें आपको सैलरी मिलेगी पचास हजार महीने की मिलेगी और आपको as a trainee scientist officer के तौर पर ट्रेनिंग लेनी होगी, एक एग्जाम देनी होगी, फिफ्टी परसेंट लाने होंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे परमानेंट जॉब मिलेगी BARC में एज अ Scientific Officer. उसके बाद नेक्स्ट जो प्रोग्राम है DGFS, DGFS masters programme है, आपको यहाँ पे डिग्री दी जाएगी मास्टर्स की। और यहाँ पे भी वही चीज है कि आपको जो है जो ट्यूशन फी होती है वो सारी की सारी BARC पे करेगा और उसके बाद आपको डायरेक्टली BARC में ज्वाइन करना होगा एज अ ऑफिसर। तो ये दो, दो प्रोग्राम है जो अपनी मर्जी से चाहे ज्वाइन कर सकता है, लेकिन DGFS की कंडीशन ये है कि आप OCES में सिलेक्ट हो तभी आप DGFS के लिए अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो चलिए Selection Process के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। यहाँ पे मैं आपको OCES का थोड़ा सा डिटेल और दे देता हूं। आपको 55,000 पर मंथ स्टाइपेंड मिल जाएगा, साथ ही साथ वन टाइम बुक अलाउंस मिल जाएगा 18,000 का। तो जो कि अगर आप सिलेक्ट होते हो तो ये आपकी मंथली सैलरी भी आप बोल सकते हो, और स्टाइपेंड जो है वो सैलरी से भी, नॉर्मल सैलरी से भी कहीं ज्यादा है। उसके बाद जब आपकी फाइनल पोस्टिंग होगी ना, तब आपकी सैलरी जो होगी 56,100 बेसिक पे होगी, सारे अलाउंस वगैरह मिला के ये चली जाएगी 95,000 तक। मतलब कि बहुत बहुत अच्छी पोस्ट है अगर आपका सिलेक्शन होता है, लेकिन कंपटीशन भी आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ना यहाँ पे सिलेक्शन के इन्होंने दो ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे पहला ऑप्शन तो भाई ये खुद की एग्जाम भी कंडक्ट करते हैं। सबसे पहले आपकी एप्लीकेशन को स्क्रीन किया जाएगा, उसके बाद ये खुद की एग्जाम कंडक्ट करते हैं। दूसरा ऑप्शन होता है कि भाई आप GATE 2021 के थ्रू जा सकते हो, लेकिन इनका कहना यह है कि आप GATE 2021 के थ्रू भी जाइए और रिटन टेस्ट भी दीजिए, दोनों ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि इनकी जो रिटन टेस्ट है जब वो यहाँ पे रिजल्ट को इवेल्युएट करेंगे उसके बाद ही GATE 2021 वाले एप्लीकेशंस को इवेल्युएट करना स्टार्ट किया जाएगा, ये इनका कहना है। तो बेस्ट पॉसिबल इनका सजेशन यही है कि आप दोनों ऑप्शंस के लिए जा सकते हो, GATE 2021 भी as well as written exam भी। तो आपका यहाँ पे दोनों में से कहीं पे भी चांस लग सकता है। अब यहाँ पे Exam Pattern की बात कर लेते हैं जो BARC लेने वाला है। तो Exam Pattern में यहाँ पे 100 क्वेश्चंस होंगे जिसके लिए आपको 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा और हर एक क्वेश्चन जो है 3 मार्क्स कैरी करता है और नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे होगी 1 मार्क्स की। सो ये Exam Pattern बेसिक होगी। अगर आप मुझसे कहोगे कि इसका सिलेबस क्या होगा तो सिलेबस आपको इंटरनेट पे बहुत जगह पे मिल जाएगा, लेकिन अगर आपने GATE की प्रिपरेशन की है तो आपको अपना लेवल थोड़ा और अप करना होगा BARC की प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि जितने भी एस्पिरेंट्स को मैंने देखा है कि जो GATE की तैयारी करते हैं प्लस वो OCES के लिए अप्लाई करने वाले होते हैं तो उनका जो है लेवल थोड़ा अप करना पड़ता है। और 15 से 20 दिन का गैप होता है हर साल। मतलब होता क्या है कि GATE टू GATE हुई उसके बाद यहाँ पे 20 या 25 दिन के गैप पे या 15 दिन के गैप पे BARC की एग्जाम कंडक्ट होती है। लेकिन इस साल पहली बार ऐसा हुआ है कि GATE की एग्जाम फरवरी में हो चुकी है और उसके बाद अब यहाँ पे जुलाई सॉरी यहाँ पे सितंबर में एग्जाम कंडक्ट होने वाली है। सो आपके पास बहुत ज्यादा टाइम अभी भी बाकी है जो रेगुलरली कैंडिडेट्स के पास कम होता है। सो आपके पास इस बार ऐसा कहूं तो मौका बहुत अच्छा है। Now final selection की बात करते हैं तो आपने ऑनलाइन एग्जाम दी हो, चाहे आप GATE के थ्रू आए हो, दोनों में से कोई भी ऑप्शन हो, चाहे दोनों ऑप्शन हो, आपका अगर मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आपको फाइनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, उसके बाद आपका Final Selection होगा। तो डेट्स वगैरह क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, हम सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप जाएंगे जो notification में दिया हुआ है। अच्छा एक और चीज अच्छी बात यह है कि GATE को भी इन्होंने इस साल कंसिडर किया हुआ है, जो कि शायद मेरे हिसाब से GATE दो साल का नहीं कंसिडर करते हैं, जो रिसेंट होता है उसी को कंसिडर किया जाता है। लेकिन इस साल मुझे ऐसा लगता है सिचुएशन को देखते हुए करते हैं, फिर मेरा ध्यान नहीं है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन हाँ 2020 GATE अगर आपने दिया है तो आपका स्कोर अभी तो वैलिड है ही और आप यहाँ पे इसके अंदर भी इसको सिलेक्ट कर सकते हो। नाउ जो चीज मुझे अच्छी लगी, जो शायद मेरा ध्यान नहीं है, लेकिन ये चीज जो है पहली बार मैंने देखी, अदर अपॉर्चुनिटीज। इन्होंने कहा है कि कैंडिडेट्स जो OCES DGFS के लिए अप्लाई करते हैं वो यहाँ पे डायरेक्ट recruitment के लिए कंसिडर किए जा सकते हैं ECIL और IPR के अंदर। तो ये पॉइंट जो है बहुत ज्यादा अलग है। मतलब आप अगर BARC में अप्लाई करते हो, आपका सिलेक्शन होता है, आपका यहाँ पे कोई भी मतलब ऐसा समझ लो कि आपने OCS के लिए सिलेक्ट हो गए या आपके मार्क्स है, आपने आपका एक स्कोर आया है, तो मे बी आपको ECIL में या फिर IPR में डायरेक्टली recruitment का मौका मिल सकता है। Now next बात करते हैं तो इंटरव्यू के लिए आपको जो बुलाएंगे तो आपको मोस्टली हैदराबाद, मुंबई इस जगह ऐसी जगह पे जाना पड़ेगा। तो आपको एसी थ्री टायर का फेयर दिया जाएगा, जो कि हर एक में होता ही है। अगर आप इतने लोगों को कम्पीट करके मेरिट लिस्ट में आते हो तो इतना तो बनता ही है, आपको मिल जाएगा। लेकिन आपको यहाँ तक पहुंचना होगा, अगर ये सारी चीजें जो है आपको तभी मिलेगी, अदरवाइज एग्जाम देने जहां पे भी जाओगे आपको किसी भी तरीके का स्टे या ट्रैवल अलाउंस कुछ भी नहीं दिया जाएगा, सब कुछ आपको खुद बियर करना होगा। इनफैक्ट यहाँ पे एप्लीकेशन फीस भी है। नाउ ये जो चीजें है ऐसा नहीं बोल सकते कि डीमेरिट है। देखो कंपटीशन तो होने वाला है, 95,000 की सैलरी है, साइंटिफिक ऑफिसर है, ग्रुप ए की पोस्ट है, कंपटीशन रहने वाला है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फीस भी इन्होंने रखी हुई है जो कि 500 रुपीज है अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो। अगर आप वुमेन कैंडिडेट हो, एस सी एस टी से हो, तो आपको एक भी रुपया पे करने की जरूरत नहीं है, क्लियरली कह दिया है। और बाकी सारी चीजें फिजिकली चैलेंज्ड हो तो भी आपको फीस पे करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जनरल ओबीसी वालों को फीस पे करना है। इनफैक्ट ईडब्ल्यूएस को भी कंसिडर फीस पे करना है, इन्होंने कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है। बात कर लेते हैं Age Limit की। तो Age Limit के लिए 26 इयर्स की Age Limit है, जनरल कैटेगरी वालों को, ओबीसी को 29, एससी एसटी वालों को 31 इयर्स है। अगर आप Age Limit के ब्रैकेट में आ जाते हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, क्लियर बात है। और दूसरी एक बात सुन लो, जिनका क्वेश्चन होगा Final ईयर वाले अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, आप अप्लाई कर पाओगे because आपका जो रिजल्ट है तब तक आ गया होगा जब सितंबर में इनकी एग्जाम होगी, और हर साल BARC जो है Final ईयर को कंसिडर करता है, तो यहां पे भी आप अप्लाई कर पाओगे, कोई टेंशन नहीं है। नेक्स्ट आते हैं डेट्स के ऊपर और किस तरीके से अप्लाई करना है। डेट्स की अगर हम बात करें तो डेट्स यहाँ पे है, सबसे पहले तो ये एप्लीकेशन आज से जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब शुरू हो चुका है ट्वेल्थ जुलाई से, एंड इसके बाद सेवेंथ अगस्त इसकी लास्ट डेट है रजिस्टर करने की, और सबमिट करने की लास्ट डेट है नाइन्थ अगस्त। मे भी यहाँ पे कोई स्टेप इनका होगा कि एप्लीकेशन सेव करके रखो, वही होगा फाइनल सबमिशन की लास्ट डेट नाइन्थ अगस्त है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं ऑनलाइन एग्जाम स्लॉट बुकिंग, जो कि ट्वेंटी अगस्त से ट्वेंटी फाइव अगस्त तक आपको टाइम दिया जाएगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगी फिफ्थ सितंबर से लेके ट्वेल्थ सितंबर 2021।
उसके बाद आपकी जो लिस्ट है जिनको इंटरव्यू में सिलेक्ट किया जाएगा उनकी लिस्ट 21 सितंबर को डिस्प्ले की जाएगी एंड बाद में 24 से 28 सितंबर में आपको इंटरव्यू का स्लॉट बुक करना होगा एंड बाद में फाइनल सिलेक्शन आपका जो इंटरव्यू होगा वो अक्टूबर में कंडक्ट करेंगे, फोर्थ अक्टूबर से ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर में एंड सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा कि भाई ये जॉब आपकी लगी या नहीं लगी। सो, यहाँ पे मैं सजेस्ट करूंगा कि आप प्रिपरेशन पे भी फोकस करो, साथ ही साथ कोई अदर ऑप्शंस जॉब के देखो। आपने यहाँ पे अप्लाई किया, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे लग ही जाएगी जॉब। मैं नेगेटिविटी में बात नहीं कर रहा हूँ, पॉजिटिव वे में भी सोचे तो यहाँ पे खाली हाथ नहीं बैठना चाहिए। चार महीने का टाइम मिल रहा है, चार महीने में कोई आप अगर नॉर्मल जॉब भी ज्वाइन कर लेते हो दस बीस हजार वाली, तो वहां पे भी आपके जो है अच्छे खासे अमाउंट बनता है चार महीने के बाद, तो कोई टेंशन नहीं है। एग्जाम तो सितंबर में हो जाएगी, तो अगस्त का महीना और जुलाई का महीना है, तैयारी कर सकते हो। सितंबर के बाद मेरे हिसाब से कुछ काम नहीं है, लेकिन आप अगर थोड़े से सीरियस हो तो आप जॉब के साथ भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सो अप्लाई जरूर से करना अगर आप एलिजिबल हो। आपकी नवंबर तक यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होने वाली प्रोसेस बहुत लंबा है। नाउ अप्लाई किस तरीके से करना है, तो अप्लाई करने के लिए सिंपली इन्होंने एक जो पैराग्राफ दिया हुआ है या फिर ऐसा एक फ्लो चार्ट दिया हुआ है वो डिस्प्ले करता हूं, जिसमें सारी चीजें कि भाई प्राइमरी स्टेज है, फिर कैंडिडेट की पर्सनल एकेडमिक स्क्रीनिंग, फिर यहाँ पे पेमेंट स्टेज आएगा, फिर फाइनल सबमिशन एंड आपकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। तो अप्लाई करने की प्रोसेस ये है, सिंपल है, आप अप्लाई कर सकते हो। सेवेंथ अगस्त तक आपके पास टाइम है, अभी काफी ज्यादा टाइम है, बारह जुलाई हो रही है जब मैं वीडियो बना रहा हूं, आराम से अप्लाई कर सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आई है लाइक जरूर से कर देना। और आपके लिए Aptitude Test Pack हमने लॉन्च किया हुआ है जो कि आपको काम लग सकता है अगर आप किसी भी प्राइवेट कंपनी या कैंपस प्लेसमेंट में आपकी जो कंपनीज आती है उनके लिए प्रिपेयर करते हो। हंड्रेड मॉक टेस्ट हम प्रोवाइड करें सिर्फ वन डबल नाइन में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, जरूर से चेक कर लेना। एंड अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो जल्दी से कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो, क्योंकि डेली आपके लिए इस चैनल पर latest job updates and career guidance के वीडियोस एग्जैक्टली छह बजे आ जाती है। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट job update में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।